Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. तो स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से छोटे से यूट्यूब चैनल के अंदर और मेरा नाम है प्रशांत। बहुत सारे बच्चों को यार डाउट था बहुत दिनों से कि भैया ट्वेल्थ के परसेंटेज मैटर करते हैं क्या, क्या इंपॉर्टेंस है हमारे ट्वेल्थ के परसेंटेज का। इसका एकदम प्रैक्टिकल एनालिसिस करके बताऊंगा, इस वीडियो को पूरा देखना और तुम लोग को रियलिटी में पता चल जाएगा कि यार सच में ट्वेल्थ के परसेंटेज मैटर करते हैं या फिर सच में नहीं करते हैं। हम बस फोकट में ट्वेल्थ के परसेंटेज के लिए पीछे भाग रहे हैं और हम लोग फोकट में एग्जाम दे रहे हैं और कुछ नहीं। तो यार रियलिटी बताता हूं, चलो आ जाओ। देखो यार, मैं जब से तुमने देखा होगा मुझे एक इंपॉर्टेंट चीज कहते हुए कि ट्वेल्थ का परसेंटेज मैटर नहीं करता है, तुम लोग MHT CET में फोकस करो, MHT CET में फोकस करो, ये एंट्रेंस एग्जाम निकल जाएगा, तुम्हारी जिंदगी बन जाएगी। ये बहुत दिनों से मैं कह रहा हूं। तो बहुत सारे बच्चे मुझे एक ही सवाल करते हैं कि भैया बहुत सारी कंपनीज जो होती हैं, बहुत सारी कंपनीज जो होती हैं वो कॉलेज में कैंपस सिलेक्शन के टाइम पे, कैंपस सिलेक्शन के टाइम पे 60 परसेंटेज मांगती हैं। कितने परसेंटेज मांगती हैं? 60 परसेंटेज मांगती हैं। तो अब भाई आप कैसे कह रहे हो कि ट्वेल्थ का परसेंटेज मैटर नहीं करता है? ट्वेल्थ का परसेंटेज कैसे मैटर नहीं करता है जबकि बहुत सारी कंपनियां 60 परसेंटेज मांगती हैं? मैं एकदम इनकी बातों से एग्री करता हूं, भाई ये सही कह रहे हैं, कोई गलत बात नहीं है, कंपनी 60% मांगती है। अब मैं तुम्हें रियलिटी बताता हूं, जरा ध्यान से सुनना और कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपके लिए बताऊंगा, जरा ध्यान देना, ठीक है। देखो ट्वेल्थ के अंदर, ट्वेल्थ के अंदर जिस बच्चे को NEET या फिर जेई जैसा एग्जाम देना है उस बच्चे को 70 से लेकर के 75% के ज्यादा लेके आना पड़ेगा, तभी जाके वो NEET या फिर जेई के लिए एलिजिबल है। मैं एक रफली एवरेज आइडिया बता रहा हूं। जिस बच्चे को MHT CET का एग्जाम देना होता है, ये महाराष्ट्र का टेस्ट होता है, इसके थ्रू पब्लिक इंजीनियर बनती है, फार्मासिस्ट कर सक मतलब बन सकती है, फार्मेसी कर सकते हैं, ये सब कर सकते हैं। इसके लिए जो ओपन कैटेगरी के लोग होते हैं उन्हें 45% लाना होता है और जो रिजर्व कैटेगरी के लोग होते हैं उन्हें 40% लाना होता है। ये मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो गवर्नमेंट ने अगर ये किया होगा तो गवर्नमेंट ने ये नहीं सोचा होगा क्या कि जो कंपनीज हैं वो कंपनीज तो 60% मांगती हैं, तो फिर 45 या 40 परसेंटेज जो है ये अगर बच्चे इतने लाएंगे तो इनको तो कंपनी जॉब नहीं देगी, तो ये सारे बच्चे तो फालतू के हो जाएंगे। तो क्या ये गवर्नमेंट नहीं सोचती है? बिल्कुल गवर्नमेंट सोचती है ऐसा, और ऐसा ही है। तो इससे यह प्रूफ होता है कि जो ट्वेल्थ के परसेंटेज है वो सच में जिसको JEE NEET देना है उसके लिए तो भाई 70-75% लेके आना पड़ेगा, वरना तुम एलिजिबल ही नहीं हो।
तुम MHT CET के लिए एलिजिबल हो सकते हो, लेकिन तुम ये डरते हो कि भैया उसमें 60 नहीं आएगा तो हम सीईटी का एग्जाम नहीं देंगे। अब मैं तुमको एक प्रैक्टिकल फैक्ट बताता हूं बच्चों। Are you ready to listen this fact? जल्दी कमेंट बॉक्स में बताओ क्या तुम रेडी हो। सुनो ध्यान से, देखो तुम्हारा जो पेपर है वो 7 मई से शुरू होगा, किसी किसी का आई थिंक 9 मई को शुरू होगा ना, 9 मई को शुरू होगा एग्जैक्टली। तो 9 मई को तुम्हारा एग्जाम शुरू हो रहा है। 9 मई को MHT CET का एग्जाम, जो MHCET है इसका एग्जाम, महाराष्ट्र सीईटी का जो एग्जाम है वो 9 मई को शुरू होगा। करीबन 22 से 24 मई तक पेपर रहेगा। अब बच्चों तुम कहते हो कि एलिजिबल एलिजिबल एलिजिबल, तुम्हारा जो ट्वेल्थ का रिजल्ट है, ट्वेल्थ का जो तुम्हारा बोर्ड का रिजल्ट है, एक मिनट, जो तुम्हारा रिजल्ट है वो 30 मई के आसपास आएगा। तो क्या तुम लोग सीईटी का एग्जाम नहीं दोगे? अरे भाई सीईटी का पेपर पहले हो जाएगा, 12वीं का रिजल्ट बाद में आता है। तो क्या तुम लोग अभी एग्जाम ही नहीं दोगे? ये कौन सी बात हो गई भाई, एग्जाम तो तुम बाद में दोगे ना, पहले तो तुम्हारी एलिजिबिलिटी मैटर करती है ना। तो बस यही चीज तुमको यहां पर सारी की सारी चीजों को एकदम अपने माइंड में एकदम ध्यान रखनी है, जो तुम्हारे लिए बहुत मैटर करता है। क्लियर हो गई बातें? तो हर बच्चे को सीईटी में फोकस करना चाहिए इस टाइम पे, और ट्वेल्थ का परसेंटेज जो है बस इतना निकाल लो कि तुम्हारा 50% से ज्यादा आए, और अच्छे मार्क्स निकालना है तो 70-75% निकालो, तब तो तुमको कोई रोक नहीं सकता। दुनिया की हर चीज के लिए तुम एलिजिबल हो जाओगे। बहुत सारी ऐसी गवर्नमेंट जॉब भी होती हैं जिनमें 45 से 50% एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है, वरना कुछ कुछ गवर्नमेंट जॉब में जैसे कि एनडीए वगैरह है, इन सबको फिर तुम नहीं दे पाते हो। तो ये चीजें आपको थोड़ा समझ के रखना पड़ेगा। NEET जेई को तो ये एलिजिबिलिटी है, MHT CET का भी ये एलिजिबिलिटी है। तो ये सबके लिए तुमको बस इतना फोकस करना होगा कि ट्वेल्थ के परसेंटेज सिर्फ इसी के लिए मैटर करते हैं कि तुम एंट्रेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाओ। <coughs> सी ठीक है, अगर NEET और जेई जैसे बड़े एग्जाम को नहीं दे सकते तो MHT CET जैसे महाराष्ट्र के बड़े एग्जाम को तो दे सकते हो, है ना। इसलिए बस इतना इंपॉर्टेंस है ट्वेल्थ का। जो बच्चा 90% लेके आएगा और जो बच्चा 65% लेके आएगा, दोनों को हर जगह वो एलिजिबल हो जाएगा। JEE NEET में बस ये एलिजिबल नहीं होगा। जो बच्चा 80% लेके आएगा, जो बच्चा 90% लेके आएगा, दोनों की एलिजिबिलिटी सेम होगी हर जगह। समझ रहे हैं मैं क्या बता रहा हूं? तो बस यही होता है, ट्वेल्थ के परसेंटेज का काम सिर्फ एलिजिबिलिटी को क्रॉस करने के लिए होता है, बस इतना ही है। अगर तुमको ठान लिया है कि मेरे को इंजीनियर बनना है और मेरे को सीईटी का एग्जाम देके ही बनना है, तो उसके लिए बस तुम्हें 50% से ज्यादा लेके आने हैं।
अब मैं तुमको एक हार्श रियलिटी बताता हूं, ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है तुम्हारे लिए। मैं खुद सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूं और मैंने खुद बहुत बड़े महाराष्ट्र के third rank college Somaiya college से मैंने पढ़ाई की है। हर बच्चा मुंबई से अगर होगा तो वो देख रहा होगा, जानता रहेगा विद्या विहार सोमैया कॉलेज, के जे सोमैया। तो अब मैं तुम्हें बताता हूं एक सबसे इंपॉर्टेंट बातें। Guys you will not believe कि जितनी भी स्मॉल कंपनियां होती हैं, देखो कोई भी कंपनी स्मॉल और बड़ी नहीं होती है, पैकेज बड़ा छोटा होता है, पैकेज बड़ा छोटा होता है। तो ध्यान देना, अब जैसे कि इंफोसिस कंपनी है मान लो, तो इंफोसिस कंपनी 20 लाख का पैकेज भी देती है और इंफोसिस कंपनी 2.5 लाख का पैकेज भी देती है। अब अगर ये कंपनी 20 लाख के पैकेज वाले बंदे को हायर करने जा रही है, 11 लाख है, 10 लाख है, 12 लाख है, 15 लाख है, है ना, साल के होते हैं, एलपीए मतलब लाख पर एनम। तो अगर इतने का पैकेज अगर वो दे रही है, तब तो वो कोई भी तुम्हारा ट्वेल्थ का परसेंटेज नहीं देखने वाली, उसको तुम सिर्फ उसके इंटरव्यू क्रैक कर लो, उसका जो पेपर होता है कैंपस सिलेक्शन के टाइम पे पेपर इंटरव्यू होता है, ये क्रैक कर लो, तुमको वो जॉब मिल जाएगी। लेकिन जो छोटे पैसों के लिए जॉब होती है तो इनसे छोटा काम करवाते हैं, दो ढाई लाख रुपए, तीन लाख रुपए का काम करवाते हैं साल का, महीने की सैलरी बीस पच्चीस हजार रुपए होती है, अठारह उन्नीस हजार बीस हजार रुपए, ठीक है। तो जिनको ये पैकेज मिलता है, जो अच्छा इंजीनियर बनने के बाद भी, इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद भी, MHT CET क्रैक करने के बाद भी लोग पढ़ाई छोड़ देते हैं। उनको लगता है हम नवाब हैं, चार साल की डिग्री में पढ़ाई करते नहीं है, उनके परसेंटेज कम आते हैं, फिर फिर उनको पढ़ाई नॉलेज नहीं होता, प्रैक्टिकल नॉलेज कम हो जाता है, तो फिर जाके वो इंटरव्यू क्रैक नहीं कर पाते। और जब क्योंकि सब कॉलेज में जाने के बाद बच्चे एकदम बस लड़के लड़कियों के पीछे और लड़कियां बस उनको अच्छा दिखाने के पीछे लग जाती हैं। सौ लड़कों में से दो चार लड़कियां अच्छी रहती हैं, लड़के भी अच्छे रहते हैं, बाकी सब एक ही राह में दौड़ते हैं। कुछ ही लोग बस करियर के पीछे भागते हैं, बाकी सब तो मजे भाई मजे करो। <laughs> ठीक है, तो ये चीजें होती हैं। तो इन लोगों को मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 60% का होता है। ये लोग को बारहवीं में 60% चाहिए और इनको सीधा जॉब दे देते हैं, इंटरव्यू इंटरव्यू नॉर्मल होता है तो पास हो जाते हैं सब लोग, बस और कुछ नहीं। तो <coughs> क्लियर हो गई बात मैं जो बता रहा हूं, इस बात को ध्यान देना। तो अब तुमको किस लेवल में जाना है, बस इस चीज को ध्यान दो। तो जो एक टॉपर लड़का होता है वो फोकस करता है MHT CET के अंदर, उसको सिर्फ 50% भी आ गया तो वो डरता नहीं है। पूरा महाराष्ट्र का एक रूल है कि लास्ट के दो महीने में ही लोग MHT CET की प्रिपरेशन अच्छी खासी करते हैं। जो बहुत ही टॉपर लड़का होगा वो ग्यारहवीं से ही पढ़ाई करना शुरू कर देता है, लेकिन 99% महाराष्ट्र के बच्चों को ये नहीं पता होता कि ग्यारहवीं में MHT CET पढ़ाई करनी होती है। कोई भी ऑफलाइन ट्यूशन वाला पढ़ाता भी नहीं है, ना ही एमसीक्यू प्रैक्टिस करवाता है। किसी किसी के कॉलेज में हुआ रहेगा जो एक लाख रुपए, अस्सी हज़ार रुपए, डेढ़ लाख रुपए फ़ीस भरा रहेगा उसके इधर। वो भी अच्छे से नहीं पढ़ा रहेगा, वो अपने मन ही मन वो भी जानता ही है। दिल से जानता है वो, बाकी तो फिर कहने के लिए तो मैं सब जानता हूँ, ऐसा ही बोलोगे। बट सच्चाई तो यही है, मैं सब खोल के रख देता हूँ, इतना तुम्हें पता है। ठीक है? तो ध्यान देना। तो दो महीने में ही पूरे महाराष्ट्र के बच्चे पढ़ाई करके सीओईपी कॉलेज, फिर उसके बाद वीजेटीआई जैसे बड़े बड़े कॉलेज, सोमैया कॉलेज, अभी तो सोमैया प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो गई तो इसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा हो गई है, हम लोग ने मेरिट में निकाला था। I got 153 out of 200 in MHT CET, तो इन सब में निकाला तो ये सब चीज़ें हैं। वीजेटीआई है, सीओईपी बड़े बड़े टॉप कॉलेजेस होते हैं, सोमैया बहुत बड़ा टॉप कॉलेज है जहाँ पे पैकेज लगता है। मेरे टाइम पे ही मुझे ही करीबन एटी थाउज़ेंड पर मंथ का पैकेज लगा था, जो कि एक अच्छा खासा इस शुरुआत में भाई मैं ट्वेंटी वन का था और मुझे मिल गया इतना बड़ा पैकेज, मैं तो खुश भाई अस्सी हज़ार अपने घर में बैठे कमाऊंगा। फिर लॉकडाउन लग गया, फिर मैंने जॉब छोड़ दी तो और कुछ नहीं। अभी ये सब करो, स्टार्टअप कर रहा हूँ, अभी जॉब दे रहा हूँ पब्लिक को, मतलब अपनी टीम है, मस्त धमाकेदार बच्चे पढ़ रहे हैं अपने साथ, इतने सारे लव एंड सपोर्ट है, तो ये सारी चीजें हैं। तो भगवान कुछ अच्छा ही करते जहाँ होता है, तो बस इन चीजों को आपको ध्यान देना है, ये चीजें आपके लिए बहुत मैटर करती हैं। क्लियर है? तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि लास्ट के दो महीने में पढ़ सकते हो। अब हमने भी पूरे हमारी महाराष्ट्र की जो टॉप टीचर्स की टीम है, हमने भी यहाँ पर टीम बिठाया, आप लोग देख सकते हो। ये हमने Achievers Batch लॉन्च की है, महाराष्ट्र के बच्चों के लिए ही लॉन्च किया MHT CET के अंदर, ठीक है। और ये वीडियो आपको देखने के बाद आप जितने बच्चों ने zindagibatch, Vijay Batch सब ज्वाइन किए थे, तुम सबको हमने इतना अच्छे से डिटेल में बोर्ड के लिए पूरा प्रिपरेशन करवाया। Achievers Batch के अंदर दस घंटे का डेली लेक्चर होगा भाई, पांच सेशन होंगे, हर सेशन दो घंटे का होगा, दस हजार से ज्यादा एमसीक्यू विद कॉन्सेप्ट सिखाएंगे पूरा। आपको पता होगा कि MHT CET के अंदर बच्चों ग्यारहवीं प्लस बारहवीं का दोनों सिलेबस होता है, वो पूरा हम कवर करवा के देंगे। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, डेली दो से तीन टेस्ट सीरीज होंगी एमसीक्यू पैटर्न में MHT CET के, इनका सॉल्यूशन भी हम देने की पूरी कोशिश करेंगे। लाइव लेक्चर दस घंटे के जो चलेंगे, इनको कभी भी तुम रिकॉर्डेड देख सकते हो, एनी टाइम देख सकते हो, कभी भी जब तुम चाहो तब तुम देखो, ठीक है। समझ रहे हो मैं क्या बता रहा हूं? ये पूरी टीम है, इसके अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो सब मिलेगा। जिसको PCM चाहिए उसको PCM भी मिलेगा। उसके लिए ना ये जो वन ट्रिपल नाइन तुमको दिख रहा है ना, इतना नहीं रहेगा। जैसे कि मान लो अगर तुमको किसी बच्चे को सिर्फ और सिर्फ PCM देना है तो उसके लिए हम लोग कुछ सिक्सटीन हंड्रेड में प्लान कर रहे हैं। पीसीबी वाले को भी सिक्सटीन हंड्रेड में प्लान कर रहे हैं। जिसको PCM पीसीबी तीनों दे, दोनों देना है तो उसके लिए तो वन ट्रिपल नाइन देना ही है। यार देखो, हम इतनी में दस घंटे का लेक्चर लगातार ये जब टीचर लेंगे, इनका खून पसीना एक हो जाएगा भाई, ठीक है। दस हजार एमसीक्यू से ज्यादा पूरे दो महीने में कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ाएंगे लाइव लेक्चर में, हैंड रिटन नोट्स देंगे, टेस्ट सीरीज होगी, ये सब कुछ होगा। ये कितना मैटर करता है। हमने एकदम लिमिटेड सीट रखी, ज्यादा लोग का एडमिशन नहीं देना। दस मार्च से हम पढ़ाना शुरू कर देंगे, इसके बाद तुम लोग तुम्हारा नुकसान होगा। दस मार्च के बाद हम एडमिशन भी बंद कर देंगे, उसके बाद बिल्कुल एडमिशन नहीं मिलेगा। वो ज़िंदगी बैच के जैसा पहले लेंगे नहीं बच्चे, बाद में बोलेंगे भैया एडमिशन ओपन करो, एडमिशन ओपन करो। अरे कैसे करेंगे भाई, इतने लोग को पढ़ाने की कैपेसिटी भी होनी चाहिए, वरना सर्वर डाउन हो जाता है।
ठीक है, तो वो चीजें भी हैं। तो 10 मार्च के बाद एडमिशन बंद, 10 मार्च तक तुम ले लो, क्योंकि 8 मार्च को बायोलॉजी होगा, पेपर तुम्हारा खत्म हो जाएगा और बढ़िया तुम अच्छे से आठ दस मार्च से MHT CET की प्रिपरेशन करो। कोई भी गांव मत जाओ, नानी नाना ये सब मत सोचो पेपर खत्म तो मजे करेंगे। बेटा ये 2 महीना रगड़ लेगा ना, जिंदगी में ऐशो आराम की जिंदगी जिएगा, वरना फिर हो गया, ध्यान रखना इतना। बस एट द एंड यही कहूंगा, <coughs> कैसे लेना है अभी बता दूंगा। हमारे बाजू में एक डॉक्टर रहते हैं, एक इंजेक्शन किसी को लगाएंगे दो सौ रुपए लेते हैं, एक नॉर्मल मिनिमल चार्ज की बात कर रहा हूं, B H M S B A M S की पढ़ाई उन्होंने की रखी है, दो सौ रुपए लेते हैं। उनके यहाँ पे करीबन तीन करीब तीस पैंतीस लोग तो मिनिमम तीस पकड़ता हूं मैं, तीस लोग उनके यहाँ पे आते हैं। डेली के छह हजार रुपए की कमाई हो गई, डेली के छह हजार कमाई, और डेली आते हैं, संडे सैटरडे और ज्यादा लोग आते हैं, बीमार पड़ते हैं लोग, ठीक है। तो छह हजार सोचो अगर दस दिन में सिक्सटी थाउजेंड होते हैं, one lakh eighty thousand rupees आराम से वो इंसान कमा लेता है। मैं जहां अर्निंग की बात कर रहा हूं, सोचो one lakh eighty thousand normal, सोचो यार जिस बंदे ने डॉक्टरी की बात कर रहा हूं, जो बंदा इंजीनियर है नॉर्मल उसको दस लाख का पैकेज लग जाता है भाई। सोचो ये चीजें होती हैं, जिंदगी बदल जाती है पूरी। अगर तुम्हारे घर में गरीबी है, मिडिल क्लास है भाई, तो तुमको लाइफ में बदलना पड़ेगा। ये सब फालतू, जैसे तुम अभी तुम्हारे कुछ फ्रेंड रहेंगे, बोलेंगे इधर जाते भाई वो लड़की कैसी है, लड़की भी है बोलती है वो लड़का कैसा है, इधर मस्ती चल रही है उधर, बस ये दो महीना पढ़ लो फिर देखो सब करते हैं। मैं भी इंजीनियरिंग कॉलेज में था, वहां पर भी देखा तो मेरे बहुत से फ्रेंड यही सब, पर मेरी सिचुएशन अलग थी, मेरी कंडीशन अलग थी, मैं वो सब नहीं किया, ना ही मतलब मुझे करना भी था। बट ऐसा नहीं कि वो खराब होता है, वाइब्स होती हैं, फीलिंग्स होती हैं, मैच खाती हैं, you do it that's it. But ये चीजें ऐसी होती हैं कि नहीं, कुछ लोगों का सपना अलग होता है। अब मैं यहाँ पे कुछ कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा है कि अब मैं थोड़ा कुछ करके दिखा रहा हूँ तो थोड़ी अच्छी हो जाएगी चीजें, तो मैं मेरी लाइफ में आगे जा रहा हूँ। अभी मेरी एज ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री है, ठीक है, तो मैं अभी जैसा भी कर रहा हूँ तो मैं चीजें कर रहा हूँ, ठीक है। मेरा भी one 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 triple nine और टू थाउजेंड का बर्थ है, तो ये सारी चीजें हैं। तो ऐसी सारी चीजें होती हैं, बस जो बंदा शुरू में मेहनत करता है वो बाद में कमाता है और अच्छा करता है। और याद रखना, अगर तुम बॉय हो तो तुम्हारी कमाई ही तुम्हारी जिंदगी का सबसे बड़ा जरिया है। तुम एट द एंड सब यही तुमसे पूछेंगे कितना कमा रहा है, नहीं कमा रहा है तू भंगार है भाई, कुछ नहीं, बाकी सब भंगार है, तू भंगार है, यही बोलती है पब्लिक। तो ध्यान रखना अच्छे से। तो ये सब कुछ थोड़ा समझ के रखना पड़ता है। अब कैसे इनरोल करना है थोड़ा सा बता देता हूं, जरा सीख लोगे ज्यादा फायदे में रहोगे। तो new Indian era का एप्लीकेशन तुमको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी, जाके प्ले स्टोर से सब बच्चे डाउनलोड कर लो new Indian era के एप्लीकेशन को। New Indian era देखो यहाँ लिखा भी हुआ है, यही सर्च करोगे तुमको जाके बढ़िया डाउनलोड कर लो। फिर जब डाउनलोड करोगे, लॉगिन कर लोगे, अपने मोबाइल नंबर से नाम डाल दो अच्छे से, स्टोर सेक्शन में जाओगे, स्टोर सेक्शन में जाओगे, यहाँ पे देखो Achievers Batch लिख के आएगा, Achievers batch MHT CET crash course, यहाँ पे बाईस सौ रुपए का दिखा रहा है। अब आप जब जाओगे इसी में क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपके सामने Achievers Batch लिख के आ जाएगी। यहाँ पे देखो एन आई ई टू हंड्रेड लिखा हुआ है, एन आई टू हंड्रेड में क्लिक करोगे, अभी इक्कीस सौ था, देखो अचानक से वन ट्रिपल नाइन हो जाएगा। बहुत मेहनत है, दस घंटे लगातार पढ़ाएँगे यार, थोड़ा हमें भी समझो। तो ये चीज़ें हैं। अब ये चीज़ें वन ट्रिपल नाइन की, यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करोगे, अब कुछ बच्चे बोलेंगे, भैया हमारे पास कैश में पैसा है, ऑनलाइन नहीं है, हम क्या करें? तुम किसी भी दुकान वाले के पास चले जाओ, शॉप शॉप में चले जाओ, बड़ा भाई, छोटा भाई, बहन, मौसी, किसी को भी बोल दो, पैसा ऑनलाइन वो भर सकता है। बस जिस भी तुम मोबाइल नंबर से अपना लॉगिन करोगे, वही मोबाइल नंबर से लॉगिन कर दो और पेमेंट तुम किसी भी मोबाइल नंबर से करवा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम तुम्हारे साथ बैठे, कोई प्रॉब्लम रही भाई ये ले मेरा व्हाट्सएप नंबर और इस नंबर पे मैसेज कर देना, कोई भी प्रॉब्लम रहेगी मैं तेरा सॉल्व करके दूँगा, ठीक है। तुम लोग google पे, फोन पे, किधर से भी तुम लोग पेमेंट कर सकते हो, UPI ID, net banking, wallet, EMI, pay later, card, दुनियादारी यूपीआई से भी हर जगह से, इधर से google पे, गूगल पे सब कर सकते हो, या भीम यूपीआई हर जगह कर सकते हो। तो जहाँ से चाहो पेमेंट कर सकते हो। कोई भी याद रखना, बस पेमेंट तभी करना जब इंटरनेट कनेक्शन अच्छा हो, वरना फेल हो जाएगा, तो वो पैसा रिटर्न सात दिन में आ जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम लोग बैठे जिंदा इधर, ठीक है। तुमको एक बराबर पावती मिलेगी, रिसीट मिलेगी, और रिसीट को अपने पास संभाल के रखो। जीएसटी के साथ रिसीट मिलेगी, वो जीएसटी भी भरनी पड़ेगी, वो गवर्नमेंट के पास जाती है, वो हम तो लेते नहीं, ठीक है, सरकार को नहीं देंगे, सरकार हमको फोड़ देगी <laughs> ठीक है। तो ये जो चीज है, तो ये व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो, कोई प्रॉब्लम रहे मस्त पूछो अच्छे से, ठीक है। तो ये पे नाउ का ऑप्शन है, यहाँ से पे कर सकते हो। वन ट्रिपल नाइन देखो पे कर दोगे, MHT CET की प्रिपरेशन दस मार्च से शुरू हो जाएगी। अभी हम डेमो लेक्चर भी तुमको देंगे बढ़िया अच्छे से, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई समस्या नहीं। तो बस सीटी की प्रिपरेशन के लिए अब लग जाना है। अभी एक वीडियो मैं बनाऊँगा ग्रुपिंग के बारे में कि जिस बच्चों का ग्रुपिंग क्लियर नहीं होगा, जिसके 45% भी नहीं आते हैं, वो क्या होगा, कैसे होगा, ग्रुपिंग भी मैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँगा। अगर तुम्हें वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ग्रुपिंग के ऊपर वीडियो चाहिए ऐसा करके लिख दो, मैं तुमको उसके ऊपर वीडियो जल्दी दे दूँगा बना के। क्लियर है अच्छे से, तो ध्यान रखना इस चीज को। सो बस ये वीडियो कैसी लगी, इंफॉर्मेटिव थी, जैसी भी लगी हो वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताए बिना जाना मत, और कमेंट बॉक्स में बताना कि वीडियो कैसी लगी। लाइक करना, लाइक किए बिना मत जाना अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो। सब्सक्राइब करना इस चैनल को, new Indian era के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो बढ़िया अच्छे से और धमाकेदार तरीके से। सिर्फ ऐप में इसकी पढ़ाई होगी। देखो MHT CET यूट्यूब से पढ़ के नहीं क्रैक कर सकते हो, क्योंकि टेस्ट सीरीज जैसी चीजें वहां नहीं पॉसिबल है, पढ़ा ही नहीं सकते यार, खत्म हो जाएँगे, इतना कैसे पढ़ाएँगे। तो ये सब कुछ मैटर करता है। तो मस्त अच्छे से मेहनत करो, पढ़ाई करेंगे। मिलते हैं दस मार्च को सीधा क्रैश कोर्स के अंदर। तब तक के लिए bye bye, love you all, take care.